आज भी Babar azam 47 रन बनाकर आउट हो गए और बड़ा दुख होता है जब बाबर 47 रन की पारी खेलता है और फिर तीन रन से वो अपनी 50 मिस कर देते हैं। ये पहली बार नहीं है, इससे पहला वाला जो मुकाबला था उसमें भी Babar azam 47 रन पर ही आउट हुए थे और उससे पहले वाली इनिंग्स में 37 पर आउट हो गए थे। पता नहीं ये सैंतीस, सैंतालीस, सैंतालीस इसमें इश्यू क्या है, क्योंकि जब भी ये टारगेट या ये स्कोर ये हिट करते हैं Babar azam, वहां पर ही आउट हो जाते हैं। और आज भी 47 रन पर काफी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे। पहले तेंदुलकर का अच्छा साथ निभाया, अब शकीब अल हसन से काफी अच्छी पार्टनरशिप बनप रही थी, लेकिन Babar azam ने वो तेज शॉट खेलने की कोशिश की, शायद चौके के लिए जा रहे थे अपनी 50 मुकम्मल करने के लिए और कैच दे बैठे, इसलिए आज भी Babar azam 47 रन पर ही आउट हो गए। अगर इस पूरे BPL की बात करें, क्योंकि शायद आज Babar azam का आखिरी मैच था BPL में, तो ये BPL का सीजन Babar azam के लिए काफी अच्छा रहा है। अगर बात करें तो Babar azam ने इस BPL सीजन में 6 मुकाबले खेले हैं, जिसमें दो फिफ्टीज बनाई है। हालांकि दो फिफ्टीज के साथ साथ दो मैच में सैंतालीस सैंतालीस रन भी बनाए हैं, यानी अगर तीन तीन रन और बनाते तो शायद Babar azam चार फिफ्टीज बनाते। अभी सबसे ज्यादा रन बनाने वाला खिलाड़ी भी है BPL का, और 6 मुकाबलों में Babar azam ने 251 रन बनाए हैं 42 की एवरेज के साथ। बांग्लादेश में टी ट्वेंटी अगर हो और उसके बाद आप इस तरह की बल्लेबाजी करेंगे 42 के एवरेज के साथ, जहां पर बल्लेबाजों को बिल्कुल भी मदद नहीं होती है। यहां पर हमने देखा है हर इनिंग्स में 130, 140, ज्यादा से ज्यादा 150 रन टीम बनाती है, और उस 150 में भी अगर Babar azam के बल्ले से 40-42 का कंट्रीब्यूशन आता है तो ये आपको पता चलेगा कि Babar azam किस कद का खिलाड़ी है। क्योंकि अगर हम पूरे इन 6 मैच की बात करें, जब जब Babar azam के बल्ले से रन आए हैं वो मैच Rangpur Riders ने जीत लिया है। एक ही मैच में Babar azam 2 पर आउट हो गए थे, वो मैच Rangpur Riders हार गई थी। बाकी जब भी Babar azam ने 30 से ज्यादा रन बनाए हैं वो मुकाबला जो Rangpur Riders है बड़ी आसानी से जीत जाती है। चाहे हम पहले मुकाबले की बात करें जब Babar azam ने 52 रन की पारी खेली थी, उसमें फिर Rangpur Riders ने वो मैच जीता था। उसके बाद 2 रन जब बनाए तो Rangpur Riders वो मैच हार गई थी। फिर 62 रन बनाए तो टीम जीत गई थी, और उसके बाद 37 रन जब बाबर ने बनाए थे तो वो मैच भी Rangpur Riders जीत गई थी। फिर 47 रन और आज भी 47 रन, यानी आज भी शायद Rangpur Riders ये मुकाबला जीतेगी, क्योंकि जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो Rangpur Riders का स्कोर 120 रन था 2 विकेट के नुकसान पर। 206 रन, 251 रन बनाए हैं Babar azam ने इस पूरे सीजन में। जैसे मैंने कहा बांग्लादेश में 42 की एवरेज से रन बनाना it's not cup of tea for everyone, क्योंकि यहां पर बहुत डिफिकल्ट कंडीशंस होती है और यहां पर बॉलर्स को काफी ज्यादा मदद भी मिलती है। लेकिन Babar azam वर्ल्ड क्लास एक बल्लेबाज है और Babar azam को आप किसी भी डिफिकल्ट पिच पे खिलाओ, जब इनका दिन होता है ये कहीं पर भी खेलते हैं और काफी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। और आज काफ़ी ज़्यादा मूड भी ख़राब हो गया क्योंकि मैं चाहता था कि यार कम से कम आज 50 रन आए। आज आखिरी मुकाबला था, जो भी पाकिस्तानी खिलाड़ी बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेल रहे हैं, क्योंकि एनओसी उनको छः फरवरी तक ही मिली थी, तो आज आखिरी मैच होगा Babar azam का, उसके बाद पाकिस्तान लौटेंगे। अब ये देखने वाली बात है कि आगे आने वाला जो सफ़र है BPL में Rangpur Riders का वो कैसा रहेगा। फिलहाल जब तक Babar azam थे तब तक जो Rangpur Riders है वो नंबर वन पर मौजूद है। अब ये देखने वाली बात है कि बाबर को कौन रिप्लेस करेगा और अब क्या जो परफॉर्मेंसेस है वो रहेगी Rangpur Riders की, वो अब आने वाले दिनों में पता चलेगा। फिलहाल बाबर ने छह मुकाबले खेले हैं जैसे मैंने कहा, और इन छह मुकाबलों में Babar azam ने काफी बढ़िया बल्लेबाजी की है, दो मिस सेंचुरीज बनाई है, हाफ सेंचुरीज बनाई है। उसके साथ साथ Babar azam की जो एवरेज है वो बयालीस रही है। फिलहाल आप मुझे इजाजत दीजिए, आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।